Hi friends, welcome to YE KAISE. This is Ishtiyaque and you are watching YE KAISE. दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एनसीईआरटी के क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के exercise four पॉइंट वन और पेज नंबर तिहत्तर के क्वेश्चंस के आंसर्स के बारे में। इस पर चर्चा करने से पहले हम जान लेते हैं कि quadratic equation क्या है और इसका डेफिनेशन क्या हो सकता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, quadratic equation के बारे में बताया जा रहा है कि the equation which degree is two is called quadratic equation. ठीक है, यानी ऐसा इक्वेशन, ऐसा समीकरण जिसका घात दो होता है उसको हम लोग बोलेंगे quadratic equation. आगे बोल रहा है its standard form is a x square plus b x plus c is equal to zero. मतलब जो quadratic equation होता है उसका व्यापक रूप, स्टैंडर्ड फॉर्म वो ये होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो, मतलब इसी फॉर्म में ये पाया जाता है। आगे बोल रहा है where a is equal to not zero, मतलब ए जीरो नहीं होगा, क्योंकि अगर ए जीरो हो गया तो ऐसे में zero into x square is equal to zero हो जाएगा, तो डिग्री जो टू है वो टू रहेगा ही नहीं, ऐसे में ये quadratic equation भी नहीं रह पाएगा। इसलिए a is equal to not zero, ये जीरो नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ऐसा कोई भी इक्वेशन अगर आपको दिखता है तो वो quadratic equation होगा। जैसे कि एग्जांपल आप देख सकते हैं, यहाँ पर पहला एग्जांपल है x square plus eight x minus seven is equal to zero, ये एक quadratic equation है। दूसरा two x square minus three x plus one is equal to zero, ये भी एक quadratic equation है। तीसरा one minus x square plus three hundred is equal to zero, ये भी एक quadratic equation है। Fourth sixteen x square minus nine is equal to zero, ये भी एक quadratic equation है। Next twenty five x square minus one is equal to zero और next seven y square is equal to twenty eight, ये सब के सब यहाँ पर quadratic इक्वेशंस है। यहाँ पर एग्जांपल में देख रहे होंगे कि ये जो quadratic इक्वेशंस है ये दो तरह के आपको दिख रहे होंगे। एक ऐसे quadratic इक्वेशंस है जिसमें थ्री टर्म्स हैं और एक ऐसे quadratic equation है जिसमें ओनली टू टर्म्स हैं। तो ये जो quadratic इक्वेशंस है जो मैंने ऊपर में लिखा है, ये ऐसे quadratic equation है जिसको हम लोग मिक्सचर quadratic equation कहते हैं, और जो नीचे quadratic equation लिखा गया है ऐसे को हम लोग प्योर quadratic equation कहते हैं। तो ये प्योर है यानी शुद्ध द्विघात समीकरण है और ये मिश्रित द्विघात समीकरण है। तो चलिए देखते हैं एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन के क्वेश्चंस को। क्वेश्चन कह रहा है check whether the following are quadratic equations, मतलब निम्नलिखित में कौन quadratic इक्वेशंस है। नीचे आप देख रहे हैं फोर क्वेश्चन यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, ये चारों को चारों quadratic इक्वेशंस नहीं है, ये हमको सॉल्व करके चेक करना पड़ेगा और जिनका डिग्री टू आएगा वो quadratic इक्वेशंस होगा। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है x plus one का whole square is equal to two into x minus three. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसको अगर हम a मान लें और इसको b मान लें तो ये हो जाएगा a plus B का होल स्क्वायर, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है a square plus two a b plus b square. तो हम इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर, तो ए है x, x square plus two a b, तो टू इंटू ए, ए है एक्स इंटू बी, बी है वन, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर, बी है वन, वन का स्क्वायर, फिर इधर हो जाएगा, इसको हम तोड़ देंगे तो हो जाएगा टू इंटू एक्स, ये टू एक्स और two into three minus six हो जाएगा। अब ऐसे में हो गया x square plus two x into one, तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वन का स्क्वायर हो जाएगा one is equal to two x minus six. अब क्या करना है, इसका ट्रांसपोजिशन कर ले लेते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा तब ऐसे में x square plus two x plus one, इसका ट्रांसपोजिशन करेंगे टू एक्स इधर आके हो जाएगा माइनस टू एक्स और ये माइनस सिक्स इधर आ जाएगा, हो जाएगा plus six is equal to zero. अब ऐसे में क्या हो गया, टू एक्स जो है प्लस में है, ये टू एक्स माइनस में है, दोनों कैंसिल हो जाएगा, तो अब हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ वन प्लस में है, यहाँ सिक्स प्लस में है, तो हो जाएगा plus seven is equal to zero. तो हम देख रहे हैं ये जो इक्वेशन है इसमें मैक्सिमम पावर मैक्सिमम डिग्री वो टू है, इसलिए ये quadratic equation होगा। तो लिखेंगे यहाँ सिंस चूंकि its power is two, so it is quadratic equations। ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। दूसरा क्वेश्चन है x square minus two x is equal to minus two into three minus x. चलिए देखते हैं इसको सॉल्व करके। तो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर x square minus two x is equal to ये माइनस टू इंटू थ्री हो जाएगा माइनस सिक्स और minus two into minus x equal हो जाएगा प्लस टू एक्स। ठीक है, अब क्या करते हैं इसका ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं, ये हो जाएगा x square minus two x, ये माइनस सिक्स का ट्रांसपोजिशन करेंगे ये हो जाएगा प्लस सिक्स और ये प्लस टू एक्स का ट्रांसपोजिशन करेंगे ये हो जाएगा माइनस टू एक्स, इधर इधर हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब क्या है कि ये एक्स स्क्वायर तो रह जाएगा, ये माइनस टू एक्स ये minus two x is equal to हो जाएगा माइनस फोर एक्स, ठीक है, और इधर हो जाएगा plus six is equal to zero. तो हम यहाँ फिर से देख रहे हैं कि इस ये जो इक्वेशन आ रहा है इस इक्वेशन का जो मैक्सिमम पावर है वो टू आ रहा है और हम लोग डेफिनेशन देख चुके हैं जिसका पावर जिसका डिग्री टू होगा वो quadratic equation होगा। तो लिखेंगे सिंस या चूंकि its power is two so it is quadratic equations. ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। अब देखते हैं तीसरे क्वेश्चन को। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है x minus two into x plus one is equal to x minus one into x plus three. तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले इसको इसके पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर बाद में इसको इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए करते हैं। तो x into x ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर x into plus one तो ये हो जाएगा प्लस एक्स, फिर माइनस टू को इस टोटल के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा minus two into x minus two x, फिर minus two into plus one ये हो जाएगा माइनस टू is equal to हो जाएगा। अब फिर वैसे ही इसको इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और फिर इसको भी इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए करते हैं। तो ये हो जाएगा x into x x square, फिर x into plus three ये हो जाएगा थ्री एक्स, ठीक है, फिर ये माइनस वन इंटू एक्स ये हो जाएगा माइनस एक्स और फिर minus one into plus three is equal to minus three. ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और इधर हो गया plus x minus two x, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स और इधर है माइनस टू, फिर इधर हो जाएगा is equal to x square, यहाँ प्लस थ्री एक्स ये माइनस एक्स तो ये हो जाएगा प्लस टू एक्स और माइनस थ्री। अब क्या करते हैं, इस पूरे का ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं। इस पूरे को ट्रांसपोज करेंगे तो हो जाएगा x square minus x minus two, इसको इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, इसका ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स और इसका करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस थ्री, इधर हो गया जीरो। ये एक्स स्क्वायर यहाँ पर प्लस में, ये एक्स स्क्वायर माइनस में है, ये दोनों हो जाएगा कैंसिल, और यहाँ पर माइनस एक्स है और यहाँ माइनस टू एक्स है तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, और यहाँ पर देख रही है माइनस टू है, ये प्लस थ्री है तो ये हो जाएगा plus one is equal to zero. तो अब देख रहे हैं ये जो इक्वेशंस आ रहा है इसका मैक्सिमम पावर टू नहीं है, यहाँ पर ये वन है। तो लिखेंगे चूंकि since its power is not two so it is not a quadratic equation. ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। अब ऐसे ही देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। तो क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है x minus three into two x plus one is equal to x into x plus five. चलिए इसको सॉल्व करते हैं। फिर ऐसे ही x को इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस थ्री को इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए करते हैं, x into two x ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और फिर x into plus one ये हो जाएगा प्लस एक्स, फिर minus three into plus two x तो ये हो जाएगा minus two into three six x, फिर minus three into plus one ये हो जाएगा माइनस थ्री, फिर हो जाएगा is equal to, अब x into x ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, फिर x into plus five is equal to हो जाएगा प्लस फाइव एक्स। अब इसको पहले और सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और इधर है प्लस एक्स, इधर है माइनस सिक्स एक्स, ये हो जाएगा माइनस फाइव एक्स और माइनस थ्री। अब क्या करते हैं, इसका ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं। ये एक्स स्क्वायर का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर और ये प्लस फाइव एक्स का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा minus five x is equal to हो जाएगा जीरो। अब यहाँ टू एक्स स्क्वायर में वन एक्स स्क्वायर माइनस हो जाएगा तो बचेगा एक्स स्क्वायर, यहाँ माइनस फाइव एक्स है और यहाँ माइनस फाइव एक्स है तो हो जाएगा माइनस टेन एक्स और यहाँ पर हो जाएगा minus three is equal to zero. तो हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पर जो इसका जो मैक्सिमम पावर है वो टू है, तो लिखेंगे चूंकि यानी since its degree is two so it is a quadratic equations. ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। क्वेश्चन नंबर फाइव का रहा two x minus one into x minus three is equal to x plus five into x minus one. चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। इस पूरे को इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और माइनस वन को पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए करते हैं टू एक्स इंटू एक्स हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर two x into minus three हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स, फिर माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे पूरे के साथ तो माइनस वन इंटू एक्स ये हो जाएगा माइनस एक्स, फिर minus one into minus three ये हो जाएगा प्लस थ्री is equal to हो जाएगा। अब इस x को इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा x into x x square, फिर x को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा माइनस एक्स, फिर ये फाइव को इसके साथ गुना करेंगे तो फाइव इंटू एक्स हो जाएगा प्लस फाइव एक्स, और ये plus five into minus one हो जाएगा माइनस फाइव। चलिए अब इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं, फिर इसका ट्रांसपोजिशन करेंगे। तो यहाँ लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, यहाँ माइनस सिक्स एक्स है, यहाँ पर माइनस एक्स दिया हो जाएगा माइनस सेवन एक्स और प्लस थ्री, ठीक है, is equal to इधर है एक्स स्क्वायर, ये माइनस एक्स और इधर प्लस फाइव एक्स, ये हो जाएगा माइनस फोर एक्स, फिर माइनस फाइव। अब क्या करना है, इस पूरे का ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा two x square minus seven x plus three. अब पूरे का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस फोर एक्स इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस फोर एक्स, और ये माइनस फाइव इधर आ जाएगा तो हो जाएगा प्लस फाइव, इधर बच गया जीरो। अब यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर में ये वन एक्स स्क्वायर घट जाएगा तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर माइनस सेवन एक्स, यहाँ पर प्लस फोर एक्स, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स, और यहाँ पर है प्लस थ्री, इधर प्लस एट, ये हो जाएगा plus eight is equal to zero. हम देख रहे हैं कि ये जो है इसका मैक्सिमम डिग्री जो है वो टू आ रहा है। तो लिखेंगे चूंकि its degree is its degree is two, so it is quadratic equations, ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर छह कह रहा है x square plus three x plus one is equal to x minus two का होल स्क्वायर। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको लिखेंगे x square plus three x plus one is equal to, ये जो है ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मूला पर टूटेगा, तो इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर, तो ए है एक्स तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर minus two a b, two into a, a है एक्स इंटू बी, बी है टू, फिर होता है प्लस बी स्क्वायर, बी जो है वो टू है इसलिए हो जाएगा टू का स्क्वायर। अब इसको हम लिख सकते हैं x square plus three x plus one is equal to, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा minus two into two four x, और ये प्लस हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर। अब क्या करना है, इसका ट्रांसपोजिशन कर लेना है। तो ये हो जाएगा x square plus three x plus one, इस एक्स स्क्वायर का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस फोर का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो हो जाएगा प्लस फोर एक्स, और ये प्लस फोर का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस फोर, इधर बच जाएगा is equal to zero. अब ये एक्स स्क्वायर प्लस में, ये एक्स स्क्वायर माइनस में, दोनों हो जाएगा कैंसिल। अब इधर है थ्री एक्स प्लस में फोर एक्स प्लस में, ये हो जाएगा सेवन एक्स, और यहाँ प्लस वन और इधर minus four is equal to हो जाएगा minus three is equal to zero. तो हम देख रहे हैं कि इसका जो डिग्री यहाँ पर कुछ नहीं है, यानी वन है। तो चूंकि its degree is not two, so it is not a quadratic equation। ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। तो क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है x plus two का whole cube is equal to two x into x square minus one. तो ये जो x plus two का होल क्यूब है ये a plus B के होल क्यूब के फॉर्मूला पे टूटेगा। तो a plus B का होल क्यूब क्या होता है हम लोग को पता है, ये होता है ए क्यूब, a है x तो ये हो जाएगा x cube, फिर प्लस थ्री ए स्क्वायर बी, तो हो जाएगा three into a square, a है एक्स तो x square into b, b है टू तो हो जाएगा टू। फिर होता है plus three a b square, तो ये हो जाएगा थ्री ए, ए है एक्स और बी स्क्वायर बी है टू तो टू का स्क्वायर, फिर हो जाएगा प्लस बी क्यूब, तो बी है टू तो ये हो जाएगा टू का क्यूब। और फिर हो जाएगा बराबर, इधर हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं two x into x square, ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब, फिर टू एक्स माइनस वन हो जाएगा माइनस टू एक्स, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा x cube plus three into two, ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर प्लस ये टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फोर इंटू थ्री हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, और ये प्लस टू का क्यूब हो जाएगा eight is equal to two x cube minus two x, ठीक है। अब क्या है कि यहाँ पर कुछ भी एडिशन वगैरह नहीं होने वाला, तो इसका क्या करना है, ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा x cube plus six x square plus twelve x plus eight, इसका ट्रांसपोजिशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स क्यूब, और ये माइनस टू एक्स का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो प्लस टू एक्स हो जाएगा और is equal to zero हो जाएगा। ये एक्स क्यूब प्लस में है, ये टू एक्स क्यूब माइनस में है, ये इसमें घट जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब और ये सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में हो जाए तो ये प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर, ये प्लस बारह एक्स, यहाँ पर टू एक्स, ये हो जाएगा प्लस फोर्टीन एक्स, और ये इधर है एट और इधर है ओनली एट, तो ये हो जाएगा plus eight equal to zero. तो हम देख क्या रहे हैं, इसका जो मैक्सिमम डिग्री है वो थ्री है, टू नहीं है। लिखेंगे since its degree is not two so it is not a quadratic equation, ठीक है। ये हो गया इसका आंसर। अब लास्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है x cube minus four x square minus x plus one is equal to x minus two का होल क्यूब। इसको भी ऐसे सॉल्व करेंगे, चलिए करते हैं सॉल्व। तो ये हो गया x cube minus four x square minus x plus one is equal to, ये एक्स माइनस टू का होल क्यूब है, ये ऐसे में ए माइनस बी का होल क्यूब के फॉर्मूले पे टूट जाएगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है ए क्यूब, तो ए एक्स है तो ये एक्स क्यूब, फिर होता है minus three a square b, तो ये होता है थ्री ए स्क्वायर ए है एक्स तो x square into b, b है टू, ठीक है। फिर होता है plus three a b square, तो थ्री ए ए है x into b square, b है टू तो टू का स्क्वायर, फिर होता है माइनस बी क्यूब, तो बी है टू तो टू का क्यूब, ठीक है। अब क्या है, इसको सॉल्व कर लेते हैं आगे। तो ये हो गया x cube minus four x square, फिर minus x plus one is equal to x cube, ये माइनस थ्री इंटू टू ये हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, और ये हो गया प्लस ये टू का square four, four into three ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, और ये माइनस टू का क्यूब एट, ठीक है। अब क्या करते हैं, इस पूरे का ट्रांसपोजिशन कर लेते हैं। तो होगा क्या, ये हो गया x cube minus four x square minus x plus one, इस एक्स क्यूब का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब, ये माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर का ट्रांसपोजिशन करेंगे हो जाएगा प्लस सिक्स स्क्वायर और ये प्लस ट्वेल्व एक्स का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो हो जाएगा माइनस ट्वेल्व एक्स और माइनस एट का करेंगे तो ये हो जाएगा plus eight is equal to zero. अब क्या यहाँ पर एक्स क्यूब प्लस में है और यहाँ पे एक्स क्यूब माइनस में है, ये दोनों हो जाएगा कैंसिल। अब यहाँ पर माइनस फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर है, ये दोनों ऐड हो जाएगा तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस एक्स है और यहाँ माइनस ट्वेल्व एक्स है, ये दोनों ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स और यहाँ पर प्लस वन है और यहाँ पे प्लस एट है तो ये हो जाएगा plus nine is equal to zero. तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका जो डिग्री है वह है टू, क्योंकि इसका डिग्री टू है इसलिए ये quadratic equation होगा। तो लिखेंगे since its degree is two so it is a quadratic equation. ठीक है, ये हो गया इसका आंसर। तो फ्रेंड ये था एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन के क्वेश्चन नंबर वन का टोटल सॉल्यूशन। कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के बीच इसे शेयर करें। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।